गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और आज हम लोग क्या देखेंगे? तो आज हम लोग बिहार स्पेशल में बिहार में बाढ़ प्रभावित क्षेत्र तथा इसके प्रभावों का उल्लेख कीजिए। बाढ़ की समस्या को दूर करने हेतु उपाय समझिए। मतलब हम लोग जानेंगे आज कि बिहार में बाढ़ की स्थिति क्या है और इसके प्रभावित क्षेत्र कहाँ कहाँ हैं और इससे का क्या क्या प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में जानेंगे। बीपीएससी में जो बिहार से स्पेशल क्वेश्चन आते हैं उसमें बिहार से संबंधित जैसे ज्योग्राफी में बाढ़ या बिहार की जो समस्याएँ हैं, नगर नियोजन से संबंधित समस्याएँ हों या बिहार की मिट्टी हो या बिहार के बारे में जो उद्योग की संरचना है, आधारभूत सुविधा है, इन्हीं सबसे संबंधित क्वेश्चन आते हैं। इसमें जो बाढ़ का टॉपिक है यह एवरग्रीन टॉपिक रहा है क्योंकि यह आपदा प्रबंधन में भी आ जाएगा और स्पेशल बाढ़ से भी संबंधित होता है। तो हम लोग आज देखेंगे कि बाढ़ की समस्या यानी बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र और तथा इसके प्रभावों का उल्लेख कीजिए, क्योंकि हाल ही में चर्चा में रहा है कि नेपाल ने बिहार में जो बिहार का जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा मिलता है किसे, नेपाल से। लंबाई कितना, लगभग 800 किलोमीटर का एरिया बिहार और नेपाल का बाउंड्री है, जिसमें गंडक, फिर कोसी नदी, महानंदा का क्षेत्र, फिर कमला बलान, बागमती, बहुत तरह के बहुत सारी नदियां हैं जो नेपाल से होकर ही भारत में आती हैं। इसी तरह गंडक पर वाल्मीकि नगर बैराज है, हनुमान नगर बैराज कोसी नदी पर है। तो इसी तरह बहुत सारे बैराज है जिस पर भारत सरकार ने बनाया हुआ है और भारत नेपाल के समझौता के तहत बना हुआ है। हाल ही में हुआ यह था कि नेपाल सरकार ने जो नेपाल भारत से रूठ कर चीन की तरफ जा रहा है, उसने जो गंडक बैराज है वाल्मीकि नगर में उस पर रोक लगा दिया था कि हम भारतीयों को यहाँ आने न देंगे, जिससे यह खासा चर्चा में रहा था। हो सकता है कि इस बार बाढ़ से संबंधित क्वेश्चन आ जाए या भारत और नेपाल के रिश्ते से संबंधित क्वेश्चन आ जाए और ये भी पूछ ले इसका बिहार पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो हम लोग जानते हैं पहले कि बाढ़ कैसे आता है बिहार में। तो ऐसा नहीं है कि बिहार में बाढ़ का जिम्मेवार नेपाल है, लेकिन नेपाल के जो क्षेत्र है तराई क्षेत्र, वहाँ पर कितना बारिश होता है उसे वही निर्धारित करता है कि बिहार में कितना बाढ़ आएगा, आएगा बिहार में बाढ़ या नो आएगा बाढ़ है। तो भारत के मौसम विभाग तथा राष्ट्रीय बाढ़ आयोग के अनुसार बाढ़ वह स्थिति होती है, सिंपल सी बात है कि नदी का यह क्षेत्र है, अब इतना सारा पानी हो गया कि नदी का इतना बड़ा क्षेत्र हो गया। अब पहले तो क्षेत्र इतना छोटा सा था, लेकिन अब यह पानी पूरा इसके बांध को क्रॉस करके अन्य क्षेत्रों को भी जलमग्न कर दे, तो क्या हो गया, बाढ़ आ गया। उससे प्रभावित इलाकों में जान माल तथा आर्थिक नुकसान की संभावना प्रबल हो जाती है। खतरे का निशान वर्षा ऋतु की औसत वर्षा और औसत अपवाह पर आधारित होता है। हम लोग बार बार सुनते हैं कि गंगा नदी अपने खतरे के निशान से पाँच मीटर ऊपर बह रही है, यमुना नदी अपने खतरे के निशान से दस मीटर ऊपर बह रही है। मतलब क्या, वह उसका एवरेज पानी इतना होना चाहिए था, लेकिन प्रेजेंट में वो जो नदी है उसका फ्लो इतना है। मतलब क्या हुआ, जो ये हाइट है इतना क्षेत्र तो वह कहीं अपने जो सामान्य क्षेत्र था इलाका इतना था, लेकिन जब इतना हाइट बढ़ेगा तो यह दूरी यहाँ तक जाएगा, यानी कुछ अधिक क्षेत्र में उसका पानी फैल जाएगा।
तो वहाँ पर मानव आवासी है, मानव का आवास है, कृषि कार्य हेतु मानव के खेत है, जीव जंतु हैं, वो सब प्रभावित होंगे। यह 20 से 30 सेंटीमीटर औसत वर्षा तक का लिया जाता है। भारत के कुल बाढ़ प्रभावित क्षेत्र का लगभग साढ़े सत्रह परसेंट याद कीजिए लगभग कहाँ है तो बिहार में है। यहाँ मानसून तीन चार महीना तक उत्तरी बिहार के एक बड़े भूभाग को जलमग्न रखता है। बिहार का हम लोग मैप भी देख चुके हैं, इसी तरह का ना कुछ टाइप का मैप है जिसमें बीचों बीच गंगा है। उत्तर बिहार का जो मैदान है पूरा, यह पूर्णतः बाढ़ से प्रभावित है और दक्षिण बिहार में भी सोन नदी का क्षेत्र और जो फतुहा में या जो गंगा के जो दक्षिणी क्षेत्र है वो गंगा नदी से सटे हुए क्षेत्र, इन सब में भी बाढ़ आती है। बिहार में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में मात्र 25 लाख हेक्टेयर भूमि ही बाढ़ से प्रभावित थी। कल्पना कीजिए। उसी वर्ष भारत में बाढ़ पर पहली राष्ट्रीय नीति की घोषणा की गई थी, परंतु यह उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में बढ़कर तैंतालीस दशमलव दो लाख हेक्टेयर हो गई। यानी कि जैसे जैसे मानव का क्रियाकलाप बढ़ा तो मानव ने जो नदी का फ्लड प्लेन था उसमें बाधाएं डाल दी, सड़कें बना दी, बांध बना दिया, खेती करना शुरू कर दिया, गड्ढों वेटलैंड्स को भरकर उस पर शहर बस गए। अब क्या होगा, पानी जब बढ़ेगी, पानी जब वर्षा का होगा तो पानी रहने का जगह कम होगा, जब जगह कम होगा तो क्या होगा, वो नए नए क्षेत्रों को डुबो देगी। तो वही हुआ कि बिहार में बाढ़ का क्षेत्र बढ़ता ही जा रहा है। वहीं उन्नीस सौ बेरासी में यह चौंसठ दशमलव पाँच लाख हेक्टेयर तथा उन्नीस सौ चौरानवे में <coughs> सॉरी अड़सठ दशमलव आठ जीरो लाख हेक्टेयर हो गई। इसका अर्थ यह है कि उत्तर एवं मध्य बिहार का लगभग का लगभग बहत्तर परसेंट भाग बाढ़ से प्रभावित हो जाता है, जिससे प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में जान माल की हानि होती है। कोसी नदी को उत्तर बिहार का प्रकोप यानी कि शोक कहा जाता है। इसी तरह पश्चिम बंगाल का तो क्या नाम है उसका, तो दामोदर, और चीन में तो हुआंगहो नदी को शोक कहा जाता है। इसके कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग दो तिहाई भाग बाढ़ से प्रभावित है। किसका, तो बिहार की बात हो रही है। और कहाँ गए थे हम लोग, क्योंकि यहाँ देखिए कोसी क्या है तो बिहार का शोक है, क्योंकि मानसून में यह नदी अपने बहाव क्षेत्र के बड़े भूभाग को प्रतिवर्ष बाढ़ की विपद विपदा का शिकार बनाती है। बिहार में बाढ़ की समस्या को दूर करने के लिए दो तरह के उपाय किए जा सकते हैं, एक दीर्घकालिक जो लॉन्ग टर्म प्लान होगा और एक अल्पकालिक यानी तत्काल जो उससे आम जनमानस को राहत मिले। वर्तमान समय में बिहार की सबसे बड़ी प्राकृतिक आपदा बिहार की क्या है तो बाढ़ ही है, और यह कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का दो तिहाई भाग को प्रभावित करता है। बिहार के कुल 28 जिले बाढ़ से प्रभावित हैं, लेकिन 2017 में बाढ़ कम आया था, जिस समय मात्र 17 जिले ही बाढ़ से प्रभावित हुए थे। यहाँ बाढ़ एक प्राकृतिक विपदा है जो निरंतर धन जन की अपार क्षति का कारण बना हुआ है।
उत्तर बिहार की प्रमुख नदियों में कोसी, गंडक, बागमती, कमला बलान, महानंदा और अधवारा समूह की नदियां हैं तथा भूतही बलान आदि हैं। ये नदियां कैसी हैं तो हिमालय से निकलने वाली हैं तथा नेपाल के पर्वतीय क्षेत्रों से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। बिहार की ये नदियां अपने साथ बहुत अधिक सिल्ट अर्थात गाद लाती हैं और अपनी तेज धारा के कारण किनारों को अप्रत्याशित रूप से कटाव करती हैं, जिससे क्या होगा तो अपने किनारों को तोड़ देंगी जब तक इनकी धारा बदल भी जाती है। इससे पहले हम लोग कोसी में बाढ़ आया था और सुने थे कि नीतीश कुमार पूरे राज्य को संबोधित किए थे। उसमें उन्होंने क्या कहा था कि ये जो नदी है यह पहले ये मान लेते हैं यहाँ से बहती थी, इसने अपना रास्ता लगभग 105 किलोमीटर परिवर्तित कर दिया था, जिससे इस क्षेत्र में बाढ़ का विनाशकारी रूप प्रकट होता रहता है। दक्षिणी मैदान में देख लीजिए, गंगा गंगा का दक्षिणी मैदान में बरसाती नदियाँ हैं। उत्तर में तो गंगा में जो नदियाँ मिलती हैं वो हिमालय क्षेत्र से आने वाली है, वो सदावाही नदियाँ हैं, यानी कि सालों भर उसमें पानी रहता है। लेकिन जो दक्षिण की नदियाँ हैं वो मुख्य प्रमुख में कौन है तो वो सिर्फ और सिर्फ बाढ़ का कारण क्यों बनेंगी, क्योंकि वो बरसाती हैं। क्योंकि अगर अधिक वर्षा होगा तो उसमें अधिक पानी, न होगा तो न ही पानी। यही कारण है कि वो बरसात में विकराल रूप धारण कर लेती हैं, जिसमें सोन, पुनपुन, हरोहर, किऊल आदि का प्रमुख योगदान है। ये नदियाँ भी भी आकार के बदले डब्लू आकार की हो गई हैं। नदी के हम लोग क्या जानते हैं कि जब नदियाँ तीव्र नदी है तो वह भी आकार की होगी, लेकिन इसका आकार डब्लू आकार का हो गया, मतलब इसका जो प्लेन है यह चौड़ा हो चुका है। अतः पहले अगर भी आकार का नदी रहेगा तो कैसा रहता, इस तरह का रहता, लेकिन ये डब्लू आकार का है, मतलब इसका जो जो इलाका है यह चौड़ा होगा, एक चौड़ा बहुत बड़ा प्लेट की तरह हो जाएगा, जिससे यह पानी कम एब्जॉर्ब कर पाएगा और कम ही पानी में बहुत दूर तक फैल जाएगा। इससे इसका बहाव क्षेत्र धीमा हो गया है और इसके अतिरिक्त बाढ़ के अन्य कारणों में शामिल है कि बिहार में वनों का कम होना, दूसरा नदियों के जलग्रहण क्षेत्र में भारी वर्षा का होना, तटबंधों का कमजोर होना तथा उसके साथ छेड़छाड़ किया जाना, तीव्र प्रवाह के साथ नदियों का निम्न ढाल वाले क्षेत्र में प्रवेश करना, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि नेपाल क्या है तो हिमालयी क्षेत्र है और बिहार डायरेक्ट उससे उसके फुट हिल्स में बसा हुआ राज्य है। कौन तो उत्तर बिहार। अतः नदियाँ यहाँ से बहुत अधिक तीव्र मात्रा में पानी लेकर आती हैं, लेकिन बिहार आते ही इनको मैदान मिलता है और ये नदियाँ स्लो हो जाती हैं, जिससे इनका बहाव धीमा हो जाएगा और धीमा हो जाएगा तो वो बाढ़ का रूप ले लेंगी।
जब बाढ़ आता है इसका प्रभाव होता है, जैसे प्राकृतिक आपदाओं में बाढ़ एक प्रमुख प्राकृतिक आपदा है जिससे अनेक प्रकार की समस्या उत्पन्न होती है। जान माल की हानि, फसलों का विनाश, खाद्यान्न एवं चारे की कमी, स्वच्छ पेयजल की समस्या एवं संक्रामक रोगों की संभावनाएं आदि बाढ़ में बढ़ जाती है। इसका प्रभाव यह होगा कि यातायात एवं संचार सेवाएं, जैसे हम लोग देखते हैं कि पटरी बचा रह गया और उसके नीचे की मिट्टी दह गई। सड़क में देखते हैं कि पुल बचा रह गया, इस तरह का बीच में पुल खड़ा मिलेगा और दोनों तरह का जो ज्वाइंट वाला जो सड़क था वो लापता हो गया। और बहुत तरह जो टेलीफोन के खंभे, बिजली के पोल देखिएगा वो टूट जाते हैं। अतः इनसे बहुत ही यातायात और संचार के सेवाओं पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इन्हीं विभीषिकाओं को कम करने के लिए स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बिहार में बाढ़ पर नियंत्रण प्राप्त करने के लिए बहुत से उपाय किए गए। तो पहला देखिए, कोसी एवं गंडक नदियों पर तटबंध बनाने के साथ जल प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए अनेक बांध बनाए गए। 1975 में पटना में बाढ़ आई हुई थी, जो आज हम लोग गांधी मैदान देखते हैं वह भी उस समय डूब गया था। और हाल ही में 2019 का साल, वहाँ भी पटना में भयंकर बाढ़ आया था। यह दूसरी बात है, उस समय बाढ़ गंगा नदी के कारण आई थी और इस समय की बाढ़ जो पटना वासियों के खुद के नालों से निकले हुए कचरे के कारण बाढ़ आई थी। आई बाढ़ के बाद गंगा तटबंध का निर्माण हुआ था। अनेक बाढ़ नियंत्रण कक्ष स्थापित किए गए। बाढ़ की पूर्व सूचना देने और बाढ़ प्रबंधन की व्यवस्था की गई। पहली योजना से अब तक कोसी, गंडक, बूढ़ी गंडक, अधवारा समूह की नदियाँ, भूतही बलान, बागमती, कमला बलान, महानंदा आदि पर कई बाढ़ नियंत्रण तटबंधों का निर्माण किया गया है। सीमित साधन स्रोत के अंतर्गत अब तक 3400 किलोमीटर की लंबाई में बाढ़ सुरक्षात्मक तटबंधों का निर्माण हुआ है तथा उनतीस दशमलव दो आठ सिंपल कह सकते हैं कि 30 लाख हेक्टेयर क्षेत्र को सीमित सुरक्षा प्रदान की गई है। इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण आयोग, जिसका मुख्यालय कहाँ है तो पटना, वाल्मी यानी water and land management institute जो फुलवारी शरीफ में है, की स्थापना की गई है। राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण आयोग नदियों के खतरे के निशान को सीमांकित करने के साथ साथ बाढ़ से बचाव कार्यक्रम की तैयारी एवं कार्यान्वित करता है। वहीं वाल्मी जल प्रबंधन हेतु दीर्घकालिक एवं लघुकालीन प्रशिक्षण को चलाता है। जैसे दीर्घकालीन उपाय में तो नेपाल में जलाशयों का निर्माण, तो सप्त कोसी हाई डैम बहुउद्देशीय परियोजना जो कोसी नदी पर है, बराह क्षेत्र में है, नहीं सब नेपाल में है। बागमती बहुउद्देशीय परियोजना नूनथोर, कमला जलाशय परियोजना चीसा पानी, ये सब कहाँ है? तो दीर्घकालीन परियोजना है जिसमें नेपाल में जलाशयों का निर्माण कराया गया है। दूसरा, बागमती बहुउद्देशीय योजना एवं कमला बहुउद्देशीय योजना के संबंध में उच्च स्तर पर नेपाल सरकार से वार्ता कर इनके सर्वेक्षण एवं अनुसंधान का कार्य शीघ्र आरंभ करा दिया जाए। तीसरा, गंडक और अधवारा समूह और महानंदा नदियों पर जलाशय डाइवर्सन योजनाओं का संभाव्यता अध्ययन किया जाए कि कहाँ कहाँ इसके पानी को स्टोर किया जा सकता है। चौथा, उत्तर बिहार की बाढ़ समस्या के समाधान हेतु नेपाल सरकार के सहयोग से समेकित योजना तैयार की जाए। इसके अंतर्गत प्रत्येक वर्ष प्रत्येक बाढ़ प्रवण बेसिन के लिए समग्र योजना तैयार की जाए। इसके लिए भारत नेपाल के बीच संयुक्त प्रणाली स्थापित करने हेतु भी भारत सरकार को पहल करना चाहिए। है भी, लेकिन उतना जितना अच्छा होना चाहिए वो नहीं, क्योंकि यह सर सिर्फ और सिर्फ भारत पर ही आश्रित है। नेपाल के की तो कोई क्षमता है नहीं, वह या तो भारत के साथ आएगा या चीन के साथ जाएगा। जब तक उपयुक्त दीर्घकालिक उपाय कार्यान्वित नहीं हो जाते हैं, उत्तर बिहार की नदियों के बाढ़ की समस्या अंतर्राष्ट्रीय पहलू के आलोक में इन नदियों के बाढ़ सुरक्षात्मक कार्यों जैसे तटबंधों का निर्माण, उच्चीकरण एवं दृढ़ीकरण तथा अन्य बाढ़ सुरक्षात्मक संघर्षात्मक कार्यों के लिए भारत सरकार द्वारा वित्तीय सहायता दी जाए। यानी मान लिया जाए कि बाढ़ हर वर्ष आएगी तो सरकार अब हर वर्ष सहायता करे, बचाव का काम करे, विस्थापितों के पुनर्वास का कार्य करे। नदियों को एक दूसरे से जोड़ना आवश्यक है, इसे नदियों का गठबंधन कहते हैं। हर नदियों में एक साथ बाढ़ नहीं आती है, फलतः जल का बंटवारा हो जाता है जिससे बाढ़ का खतरा समाप्त हो जाएगा। नौवीं योजना और दसवीं योजना की तरह ग्यारहवीं योजना में भी गंगा नदी पर कराए जाने वाले बाढ़ सुरक्षात्मक या बाढ़ संघर्षात्मक कार्यों के लिए भारत सरकार द्वारा वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जाती रहे, जो हो रही है अभी। बाढ़ के लिए गठित राष्ट्रीय आयोग 1980 की अनुशंसा के अनुसार बाढ़ प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम एफ पी ए पी आरंभ किया जाए और भारत सरकार इसका कार्यान्वयन सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम की पद्धति पर भी कर सकती है। यानी जिस तरह जो सूखा प्रबंधन के लिए सरकार काम करती है, उसी तरह बाढ़ वाले क्षेत्र है उसके लिए वहाँ भी सरकार को सहयोग देना चाहिए। गंडक और महानंदा नदियों पर उपयुक्त बांध स्थलों की पहचान की जाए। अधवारा समूह की नदियों का प्रवाह के डाइवर्सन तथा नदी के ऊपरी हिस्सों के जलाशयों, डिटेंशन बेसिन तथा अंतर्घाटित हस्तांतरण द्वारा अतिरिक्त जल का इसकी कमी वाले क्षेत्रों में उपयोग किया जाए, यानी अधिक से अधिक नहर का निर्माण हो, लिंकेज की व्यवस्था की जाए ताकि एक नदी दूसरी नदी से लिंक हो जाए। यह कहने का मतलब यही है। तो वहीं वो सब क्या था, तो दीर्घकालिक उपाय और अल्पकालिक उपाय कि निर्मित जो तटबंध है उसको हाइट बढ़ा दीजिए, उसको मजबूती प्रदान कीजिए तथा नए तटबंध का निर्माण कीजिए। दूसरा, बाढ़ पूर्वानुमान की चेतावनी प्रणाली में सुधार और आकस्मिकता योजना को तैयार किया जाता था। ये मतलब कि और लोगों को पहले पता हो जाए कि बाढ़ आने वाली है तो वे लोग स्वयं अपने सामान, अपने जीव जंतुओं, अपने खेत में अगर हो सके तो जो फसल है उसको बचा ले, पहले ही काट ले। पर्यवेक्षण एवं संचार हेतु तटबंधों पर सभी ऋतुओं में उपयोग लायक सड़कों का निर्माण हो। जमींदारी बांधों के पुनर्स्थापना स्थापना योजना को भी चयनित किया जाना चाहिए, जिसके अंतर्गत नालंदा जिला स्थित ग्राम लिबरी से एरई तक लोकाइन नदी पर जमींदारी बांध का उच्चीकरण, सुदृढ़ीकरण का कार्य कार्यान्वित करना चाहिए। बागमती एवं कमला तटबंधों का विस्तारीकरण, उच्चीकरण एवं उसको मजबूती की योजना शत प्रतिशत केंद्रीय सहायता से कराई जाती है। बागमती बांध बाढ़ प्रबंधन की पूर्ण योजना, जिसमें बागमती नदी को भारत नेपाल सीमा से कोसी के मिलन बिंदु तक नियंत्रित किए जाने का प्रस्ताव है। लेकिन अब बात आ रही है कि जब नेपाल कहता है कि मेरा इलाका यहाँ तक है तो विवाद उत्पन्न हो रहा है, तो वो भी सरकार अधिक से अधिक इसमें हस्तक्षेप करे। कौन? तो केंद्र। राज्य में राहत एवं पुनर्वास की पूरी जिम्मेवारी राज्य सरकार की है, लेकिन जब यह त्रासदी है तो केंद्र को पैसा देना चाहिए, सामान्य अर्थ यही है। और समय पर नहरों, नदी नालों आदि की सफाई की जाए, उनके तटबंधों को मजबूत किया जाए, बस इतना ही। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि भारत बिहार के अड़तीस जिलों में से जो अट्ठाईस जिले हैं वो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में आते हैं। अतः बाढ़ को प्राथमिकता के आधार पर समझ लेना चाहिए कि कुछ भी हो या ना हो, लेकिन प्रत्येक वर्ष बाढ़ से राहत वाली जो योजनाएं हैं, जो कार्यक्रम है, उसको सौ परसेंट होना आवश्यक है। अतः यह स्पष्ट है कि बाढ़ बिहार के लिए गंभीर प्राकृतिक आपदा है। जब तक इस समस्या से नहीं निपटा जाता तब तक बिहार को विकसित राज्य बनने में अनेक कठिनाई हैं। अतः इसके लिए केंद्रीय सरकार को राष्ट्रीय के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय नेपाल से प्रयास करना चाहिए, तभी बिहार को इस से समस्या से छुटकारा मिल सकती है। नहीं तो क्या होगा, प्रत्येक वर्ष बाढ़ आएगी, हम लोग हेलीकॉप्टर उड़ते देखेंगे, वहाँ से फूड के पैकेट गिराए जाएंगे और नीचे लोग लूटते रहेंगे, और वह टीवी पे पत्रकार, सॉरी टीवी पेपर और अंतर्राष्ट्रीय सोशल साइट्स और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में सुर्खियाँ बटोरेगा कि बिहार में बाढ़ है और इतना सारा उसमें लोग दह गए बह गए और इतना बर्बादी हुआ और सरकार ने उन लोगों के लिए ये किया, ये कुछ नहीं किया। कुछ पत्रकार लोग बाढ़ में ही खड़े हो जाएंगे और वो अपना टीआरपी बढ़ाने के लिए विज्ञापन करते नजर आएंगे। बस यही बात है। बिहार के में हम लोग समझ गए कि बिहार में बाढ़ प्रभावित क्षेत्र तथा इसका क्या-क्या प्रभाव होता है।
अगली बार मिलेंगे तो एक नए क्वेश्चन के साथ। तब तक आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।